वाल्कम टू माई चैनल, आज मैं आप लोग को बताने वाली हूँ कि IIT Jam के लिए previous year questions paper कैसे download करें तो चलिए start करते हैं, इसके लिए सबसे पहले आपको एक application को download करना पड़ेगा तो play store में चलते हैं, सबसे पहले play store में जाके आप type करेंगे pqp यानि कि previous question papers, और मैंने ये already install कर रखी है, तो आप जब इसे install करेंगे, तो सबसे पहले install का button दबाएं, फिर accept और फिर download होनी start हो जाएगी और फिर इस तरह का आपको icon दिखाई देगा तो इसके बाद आप open पे चले जाएंगे, ये आपको app पे लेके जाएगा direct फिर app open होने के बाद आप देखेंगे कि इसमें सिर्फ entrance exams के लिए नहीं, बलकि all exams के लिए questions paper available होते हैं, किसी competitive exam के लिए या फिर eligibility test के लिए, लेकिन हमें IT jam के लिए करना है तो आप entrance exam पे click करेंगे, entrance exam पे भी आप बहुत सारे available है, ITG के, GAT के आपको सब पे मिलेंगे, लेक तो हम 2017 का देख लेते हैं, फिर आपको यहां सभी subjects के display होंगे, physics के biological science ऐसा करते हैं, physics का देखते हैं, जैसे ही आप physics पे clear करेंगे, यह आपको instruction दिखाएगा, अगर आप IT jam के लिए prepare कर रहे होंगे, तो आपको यह instructions पता होंगी, कि A में आपके 30 questions होते हैं, जिसमें 10 questions 1 marks के ह और बाकी 2 marks के होते हैं, और section B में आपके 2 marks के होते हैं, जो multiple selective होते हैं, और section C में आपके numerical answer type होते हैं, जो आपको options नहीं होते हैं, आपको integer value एंटर करनी होती है, यहां 41 से 50 तक 1 mark के, और 51 से 60 के लिए 2 marks के होते हैं, ओके कर देंगे आप, फिर यहां देखेंगे आप सारे questions आपके आ रहे हैं, आपको next पे जाना है, तो आप नीचे यहां क्लिक करेंगे, अगर आपको previous पे जाना है, तो आप already पीछे वाला button दबाएंगे, और अगर आपको direct किसी question पे visit करना है, तो यह जो side में बटन है इस पे जाएंगे, और माली जी हम 50 पे जाते हैं, तो आप 50 पे click करेंगे, और यह आपको direct 50 पे लेकी चला जाएगा, और यहां आप questions की practice कर सकते हैं, I hope it helps, thank you so much.